मुंबई में कल रात से हो रही लगतार तेस बारिश की वज़ह से ब्यमसी ने आदेश दिये हैं कि आज पूरी मुंबई में जरूरी सेवा के लावा सब बंद रहेगा मुंबई BMC ने शहर में आज और कल रेड अलर्ट जारी करते हुए मुंबई के लोगों को घर पर ही रुखने की हिदायत दी है आज मुंबई में सभी दुकाने और प्राइविट ओफिस बंद रहेंगे तो मुंबई में भारी बारिश के वज़़ से ये फैसला लिया गया है कि सर्फ जरूरी सेवाओं से जुड़े लोग ही आवाजाही कर पाएंगे प्राइविट ओफिस बंद रहेंगे और मुंबई में लोगों को दो दिन तक घर में रहने की सलहा दी है जब जरूरी काम हो तो ही घरों से बाहर निकले मौसम भिभाग ने अलर्ट जारी किया है रुकर कर मुंबई में बारिश हो रही है और इसे मुसीबत की बारिश कहा जाएगा क्योकि कई इलाकों में जल जमाव है कई इलाकों में पेड़ भी गिरे हैं कर्दान भी खिसकी है ऐसे में सड़कों पर पानी भर चुका है जिसको हटाने का काम लगतार चल रहा है। वहाँ पर पानी भरना शुरू हो गया है तमाम जो इलाके हैं उसे पानी भर चुका है और उसी में यह मलाट सब्वे भी है कि यह रज रास्ता जाता है यहां से आप इस से वेस्ट और वेस्ट से इस आ सकते हैं लेकिन यह रास्ता बंद होने के चलते अब लोगों को घूम कर आना पड़ेगा यानि जो रास्ता आथानी से आप जो है इस्ट और वेस्ट मलाट में आ सकते हैं उसके चलते जो है अब पानी भरने के चलते यह रास्ता बंद कर दिया गया है दूसरी तरफ मुंबई पुलिस के तरफ से बैरिकेटिंग कर दी गई है कि आखिर मलाट सब् पीर लगातार बत्तर होती जारी क्योंकि राट से ही बारिस जारी है मौसम विभाग ने अलट जारी किया है कि आज मुशला धार बारिस होगी और कल भी मुशला धार बारिस होगी रेड अलट का मतलब है कि मुशला धार बारिस काफी तेज बारिस होगी और ऐसे में आज औ अप्तर निकलने वालों के लिए मुशीवतों का सामना करना पड़ेगा, हलाकि मौसम विभाग की तरफ से, यमजी की तरफ से, पुलिस की तरफ से अपील की गई है कि लोग जरूरी हो तभी अपने घरों से बाहर निकले, नहीं तो घर में ही रहें, तो लेकिन जिस तरह की त झाँ